हर शेयर पर चौबीस रुपए का डिविडेंड देगी यह कंपनी, तगड़ा मुनाफा, मैनेजमेंट में भी बड़ा बदलाव। इंजीनियरिंग और निर्माण क्षेत्र की प्रमुख company Larsen and Toubro L ने मार्च तिमाही के नतीजे जारी कर दिए हैं। इस तिमाही में कंपनी का प्रॉफिट 10 प्रतिशत बढ़कर तीन हजार नौ सौ सत्तासी करोड़ रुपए पर पहुंच गया। कंपनी ने मार्च 2022 की तिमाही में 3,621 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया था। जनवरी से मार्च 2023 तिमाही में कंपनी का राजस्व मार्च 2022 की तिमाही के बावन हजार आठ सौ इक्यावन करोड़ रुपए से 10 प्रतिशत बढ़कर अट्ठावन हजार तीन सौ पैंतीस करोड़ रुपए हो गया। कंपनी का कुल राजस्व भी मार्च 2022 तिमाही के छियालीस हजार तीन सौ चौंतीस करोड़ रुपए से 11 प्रतिशत बढ़कर मार्च 2023 तिमाही में इक्यावन हजार पाँच सौ दो करोड़ रुपए हो गया। डिविडेंड की सिफारिश। इसके साथ ही कंपनी के निदेशक मंडल ने चौबीस रुपए प्रति शेयर के फाइनल डिविडेंड की सिफारिश की है, जिसके लिए शेयरधारकों की मंजूरी ली जाएगी। कंपनी को 31 मार्च को समाप्त वित्त वर्ष में समूह के स्तर पर दो लाख तीस हजार पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले हैं। यह सालाना आधार पर 19 प्रतिशत की वृद्धि है। मैनेजमेंट में बदलाव। larsen & toubro के गैर कार्यकारी चेयरमैन ए एम नाइक ने पद से हटने का फैसला किया है। इसके साथ ही कंपनी ने शेयर बाजार को बताया कि एस एन सुब्रमण्यन की कंपनी के चेयरमैन एवं प्रबंध निदेशक पद पर नियुक्ति की गई है। फिलहाल कंपनी के मुख्य कार्यपालक अधिकारी एवं प्रबंध निदेशक के पद पर तैनात सुब्रमण्यन की नई नियुक्ति 1 अक्टूबर 2023 से प्रभावी होगी। कंपनी के मुताबिक नाइक अट्ठावन साल से अधिक समय से उसके साथ जुड़े रहे हैं। उनके मार्गदर्शन में larsen & toubro हितधारकों को उच्च मूल्य देने वाली कंपनी बनकर उभरी है।